एक वेलकम बार्क मारे चैनल डूस्ता वीडियो में मैंने आप सबको बताया था कि मेरा लूँब बाकी है तो दूस्तों दो दिन पहले ही मेरा लूँब हुआ और मेडिकल में मेरा लूँब के तुद्धाम को मैं पास होगया है अब जूस्तों अभी नभी निक स्पीलिंग यार यह एक खुशी भी है शिप पे ज्वाइन करने की और मतलब मैंड में ठोड़ा टेंशन भी है कि यार दो सालों को बाद शिप पे जा रहा हूं पने घरवालों को छोड़के दोस्तों जब हम शिप पे होते हैं तो फोन पर बात नहीं होती है अपने घरवालों किसी से भी बात में बात मीं होता है, बोट से थोड़ा बहुत चैट होता है, और बोईस कॉलिंग होगरा कभी कभी हो जाता है, विकास डेटा बहुत महांगा होता है दोस्तों, शिप पे, तो दोस्तों, शॉट्क्ट में मैं बताता हूं कि कल चार तारिक और 4 बज सूबर मेरी है, दोस्तों काफी हेक्टिक स्केडिल होने वाला है मेरा कल, क्योंकि चार तारिको, यानि कल चार बज सुबर मेरा दोहा के लिए फ्लाइट है, करीब साड़े तीन घंटे की फ्लाइट जर्नी है, फिर दो घंटे का लेओवर है दोहा में, उसके बाद दोहा से सौ पोलो प मैठे रहना है, लेट सी, देखते हैं क्या होता है, लाइप में इतने सारे चैलेंजेस आए हैं, एक और चैलेंजेस सही, यह भी पार हो जागा दोस्तों, तिरे तरे सब पार हो जाता है, टाइम बिग जाता है, सौ पोलो में है, सो लगंटे की जरनी के बाद दो घंटे का पोलो में लेओबर है, फिर एक दोमेस्टिक फ्लाइट है, दो घंटे का, एक पोर्ट एलिग्री बोलके एक जगह है, पोर्टो एलिग्री, सौरी, फिर पोर्टो एलिग्री से मुझे साड़े-तीन सु किलें मुटर बाइ रोड जाना है, बाइ रोड इन दिस निस बाइ का जाना है, तो काफी हेक्टिक स्केडिल है, लगबग टोटल अगर जर्नी देख की जाए तो लगबग 30-32 घंटे की जर्नी है, उसके बाद मैं पोर्ट में पहुंचूंगा, देखता हूँ, वहाँ होटल स्टे मिलता है या फिर नहीं, होटल स्टे अगर नहीं मिला तो डाय अगर डेटा मिलता है तो मैं वहाँ पहुंच के आप अपडेट दूँगा, अगर डेटा नहीं मिलता है तो मैं इंस्टा ग्राम में कभी-कभी stories गार डाल के, मैं आप सबसे contact में रहूंगा दोस्तों, messages गार मैं भी बात करूं गा आप सबसे, next video मैं कब डाल पाँगा अप रसी सित्राइए दोस्तों जब भी मुझे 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 मिलेगा माने जरूर अपडेट डालूमगा की मैं किस तरह से काम कर रहा हूं कैसे सिद्धक्रावी तोर रहा हूं दोस्तों चले दर दोस्तों सबसे किसी और वीडियों में तब तक के लिए बाई बाई दुस्तों टेक केर